Hello students, welcome to Biology World. I'm Priyanka Sheoran. Today we'll discuss about a brief account on evolution. ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे एग्जाम में 101% एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। मतलब पूरे Evolution का एक फैक्ट हम कह सकते हैं या फिर पूरे Evolution की एक समरी इसको हम लोग कह सकते हैं। सो, ऐसे क्वेश्चंस हैं इसके अंदर, लाइक जो फिशेस कब इवॉल्व हुई थी। जब हमने जीटीए पढ़ा था, जीडीएस पढ़ा था, that is geological time scale, तो उसमें था कि पीरियड, एपोच, एरा के बारे में, लेकिन उसमें भी क्या है, कई बार स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म से, अ, जो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, NEET में पूछा जाता है, लाइक, अ, जो बिगेस्ट डायनासोर कौन सा था, या फिर रेप्टाइल्स किससे बने, या एम्फीबियंस पहला कौन सा एम्फीबियन था, फिशेस कौन सी थी। तो ये जो क्वेश्चंस हैं, ये जो फैक्ट हैं, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। First of all, if we are talking about the first cellular form, then जो लाइफ की पहली सेलुलर फॉर्म थी वो कुल मिला के 2000 मिलियन ईयर्स अगो अराइज हुई थी। हम कह सकते हैं कि अर्थ पे जो फर्स्ट लाइफ, अर्थ पे लाइफ की पहली सेलुलर फॉर्म कब आई थी? It's around 2000 millions years ago. 500 million years ago क्या आए? इनवर्टिब्रेट्स आए और अर्थ पे एक्टिव हो गए। देखो बेटा, इसी तरह के क्वेश्चंस आएंगे कि इनवर्टिब्रेट्स कब आए, फर्स्ट जो लाइफ की सेलुलर फॉर्म थी वो अर्थ पे कब आई, या कब उसने अर्थ को इन्वेड किया, या फिर कई बार ये भी पूछ लेगा कि लैंड को इन्वेड करने वाला पहला ऑर्गेनिज्म क्या था, प्लांट था या फिर एनिमल था या रेप्टाइल्स थे या फिशेस थे। तो ये सारे क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं। If you are talking about the jawless fishes, then around 350 million ago जो jawless fishes थी वो अर्थ पे आई। Then if you are talking about the seaweeds and few plants, they invaded Earth around 320 million years ago. And if you are talking about the first organism जिसने लैंड को इन्वेड किया, तो वो क्या था? वो थे प्लांट्स। क्या थे वो? प्लांट्स थे। First organism to invade land were plants. और जब एनिमल्स आए, जब एनिमल्स अर्थ पे आए, उस टाइम पे जो प्लांट्स हैं वो चारों तरफ, अर्थ के चारों तरफ, मतलब कह सकते हैं कि अर्थ को कंप्लीटली उन्होंने घेर लिया था, या हर जगह प्लांट्स पाए जाते थे जब एनिमल आया। ठीक है, तो पहला क्या हो गया, फर्स्ट ऑर्गेनिज्म क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा plant. Around 350 million years ago fishes with stout, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, fishes with stout and strong fins, fishes with stout and strong fins, they just move on the land and go back to the water.
मतलब ड्यूअल लाइफ जी रही हैं, धरती पे भी आ रही हैं और वापस पानी में भी जा रही हैं। कब? 350 मिलियन ईयर्स अगो। अच्छा देखो, इसमें दोनों कैरेक्टर हैं कि वो अर्थ पे, वो टेरेस्ट्रियल भी है और वो एक्वेटिक भी है, वो लैंड पे भी है और वो वाटर में भी अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर रहा है। तो it mean they are the, they are the amphibians. Around 1938, 1938 में जो एक फिश है दैट इज कॉलेकंथ, इसके कुछ फॉसिल्स मिले थे और ये पहला एम्फीबियन था। हालांकि फिश है, कॉलेकंथ एक फिश है जिसमें स्टाउट है और स्ट्रॉन्ग फिन्स हैं, और ये क्या करते थे, ये अर्थ पे मतलब लैंड पे आते और वापस वाटर में चले जाते, तो इसीलिए इन कॉलेकंथ को या लोब फिन्स को फर्स्ट एम्फीबियंस बोला गया। क्या बोला गया? First amphibian. तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि पहला एम्फीबियन क्या था, फिश था, बर्ड था, रेप्टाइल था, या मतलब पहले से ही वो क्या था, एक एम्फीबियन था, तो वो क्या थी, एक फिश थी। या इससे एक और कंक्लूजन भी हम निकाल सकते हैं कि जो एम्फीबियंस हैं वो किससे इवॉल्व हुए हैं, वो इवॉल्व हुए हैं फिशेस से। ठीक है, सो द एम्फीबियंस, पहला जो एम्फीबियन था that was a fish, that is coelacanth. और फिर फिशेस किस में कन्वर्ट होगी, जो ड्यूअल लाइफ जीती थी, लैंड पे भी वाटर पे भी, मीन दैट पीसेस से इवॉल्व हुए एम्फीबियंस। और धीरे धीरे एम्फीबियंस में बहुत सारी मॉडिफिकेशन आई और एम्फीबियंस से बन गए रेप्टाइल्स। क्या बन गए? रेप्टाइल्स। और जो अर्ली रेप्टाइल्स थे, जो अर्ली रेप्टाइल्स थे यूजुअली दो तरह के थे, that is sauropsids and synapsids. Sauropsids that is lizard like early reptiles, lizard like early reptiles, and synapsids they were the mammal like reptiles. तो हम कह सकते हैं कि जो सॉरोप्सिड है इन्होंने स्नेक को, जो स्नेक हो गया, लिजर्ड हो गया, डायनासोर्स हो गया, टर्टल है, इन ये सारे किससे इवॉल्व हुए? ये इवॉल्व हुए सॉरोप्सिड से। और if you are talking about the synapsids, तो जो मैमल्स हैं, मैमल्स हैं वो किससे इवॉल्व हुए? वो इवॉल्व हुए साइनेप्सिड से। तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो अर्ली रेप्टाइल्स हैं उन्होंने लिजर्ड्स बनाए, उन्होंने डायनासोर्स बनाया, उन्होंने मैमल्स बनाए। तो ये सारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं किससे इवॉल्व हुए? वो इवॉल्व हुए अर्ली रेप्टाइल से, जो कि बाद में एक्सटिंक्ट हो गए। सो द सोरो, सोरो ठीक है, और यहाँ पे साइना, ये दो डिफरेंट टर्म्स हैं। सोरो मतलब that is for the lizards and synapsid मतलब मैमल लाइक रेप्टाइल्स जिन्होंने, जिनसे बाद में मैमल्स बने। तो साइनेप्सिड से बना पेलिकोसॉरस जो कि एक्सटिंक्ट हो गए, इनसे इवोल्व हुए थेराप्सिड्स जो कि एक्सटिंक्ट हो गए, और इनसे बने क्या? मैमल्स। कैसे बने? मॉडिफिकेशन से, चेंजेस से। Now if we are talking about the lizard like early reptiles that is sauropsids, तो इनसे क्या बने? इनसे बने टर्टल्स। क्या बने? टर्टल्स। इनसे बने थीकोडोंट्स। थीकोडोंट्स जो बाद में एक्सटिंक्ट हो गए, और इन थीकोडोंट से मॉडिफाई होके बने dinosaurs, birds and crocodiles. Dinosaurs, birds and crocodiles किससे बने? थीकोडोंट से, जो कि किससे इवोल्व हुए थे? सॉरोप्सिड से, जो क्या है? अर्ली रेप्टाइल्स हैं, जो बने थे एम्फीबियन से, और कोलोकिंथ द 1st_Ambhibian जो बने थे फिशेस से। So now we are talking about the sauropsid. तो टर्टल बना, then thecodont, then snake, lizard and tuatara, that is also known as sphenodon, जिसको क्या कहते हैं हम लोग? स्फिनोडोन। तो जो डायनासोर्स थे वो अराउंड 65 मिलियन ईयर्स अगो अचानक से, एकदम से, मतलब कोई मे भी ये रीज़न हो सकता है कि उस टाइम पे अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है वो चेंज हो रहा था और वो उस चेंज को बियर नहीं कर पाए, इसीलिए डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गए। और इसमें एक क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, that name the biggest dinosaurs. So that is Tyrannosaurus_rex. क्या है? Tyranosaurus_rex, जिसकी अराउंड 20 फीट हाइट थी। बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि सबसे बिगेस्ट डायनासोर क्या है, दैट इज, या कौन है, दैट इज Tyranosaurus_rex. सो ये क्या है? ये एक Evolution की छोटी सी, मतलब रेप्टाइल से मैमल्स कैसे बने उसका छोटा सा एक फ्लो चार्ट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछा जाता है, जिससे 101% एमसीक्यू आते हैं। अगर, अ, Evolution की बात कर रहा है तो Evolution में ये जो पार्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो अर्ली रेप्टाइल्स जो कि एक्सटिंक्ट हो गए, इनसे बने Sauropids and the Synapids. Synapids were the mammal like reptiles जिनसे बने मैमल्स, और जो Sauropids थे इनसे बने लिजर्ड, इनसे बने स्नेक, इनसे बने टर्टल, इनसे बने डायनासोर्स, इनसे बने बर्ड्स और इनसे बने क्रोकोडाइल्स। ओके, नेक्स्ट जो उसके बाद लाइक जो आने वाले, मतलब जब एम्फीबियंस आ गए थे उसके बाद से अगले जो 200 मिलियन ईयर्स थे वो क्या थे, एकदम ड्रास्टिक चेंज आया किसमें, रेप्टाइल्स में। और रेप्टाइल्स की अलग-अलग शेप, अलग-अलग साइज या रेप्टाइल्स में बहुत सारी वेरिएशन देखने को मिली। कब? एम्फीबियंस के अगले जो, जब एम्फीबियंस इवॉल्व हो गए थे उसके बाद के जो 200 मिलियन ईयर्स थे।
उसी टाइम पे जाइंट फर्न्स भी प्रेजेंट थे, giant fern that is pteridophyte. और अराउंड, अ, उसी वक्त अगर आज की बात करूँ तो आज से अराउंड 200 मिलियन ईयर्स अगो कुछ ऐसे रेप्टाइल्स थे जो लैंड पे रहते थे, लेकिन क्या हुआ कि वो वापस से पानी में जाके रहने लग गए। लैंड पे रहते थे और वापस से पानी में जाके रहने लग गए, तो इसीलिए इनको बोला गया फिश लाइक रेप्टाइल्स। देखो ichthy that is for the fish and saurus that is used for the reptiles. तो एग्जाम्पल हो जाएगा फिश लाइक रेप्टाइल्स का इक्थियोसॉरस, जो कि यूजुअली कहाँ पाया जाता था, मतलब था तो लैंड पे एक रेप्टाइल था, बट उसने अपनी लाइफ साइकिल क्या है अपने आप को कन्वर्ट कर लिया एक्वेटिक में। And the very very important question about the 1st_Mammal, so the 1st_Mammal was shrew. क्या था? श्रू। और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि पहला मैमल कौन सा है या which of the following is the 1st_Mammal, so that is shrew. तो ये था एक ब्रीफ अकाउंट evolution के बारे में। हालांकि हमने अभी तक जो पैलेंटियोलॉजिकल एविडेंस है उसी को कंप्लीट किया है। उसके बाद लाइक जो डिफरेंट होमोलोगस ऑर्गन्स हैं, एनालॉगस ऑर्गन्स हैं, mean the comparison between the morphology, anatomy, उनके स्ट्रक्चर्स, ये अभी बाकी है, तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So that's it for today. If you like my video then please share and subscribe my channel. Thank you.